बिरयानी हम सबकी पसंदीदा डिश होती है और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ vegetable dum biryani बनाने का बहुत ही सिंपल तरीका। कम मेहनत में कम तेल मसालों से होटल जैसी बिरयानी कैसे बनती है उसका तरीका आज मैं आपको दिखाऊंगी इस वीडियो में। ऐसी बिरयानी के लोग खाते आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। veg dum biryani बनाने के लिए हम एक गिलास बासमती चावल ले लेंगे। आप इसमें किसी भी चावल का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बिरयानी में ना ऐसे बासमती चावल जो है वो ज़्यादा अच्छे दिखते हैं, इसलिए मैंने इसका इस्तेमाल किया है। चावल को हम पानी में भिगो के पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। अगर आप बिरयानी बनाएंगे ना तो चावल को भिगो के रखेंगे तो उसके दाने जो है ना वो बहुत ज़्यादा ऐसे खिले खिले मतलब लंबे लंबे चावल दिखेंगे। तो यहाँ पे इसे पंद्रह मिनट के लिए भिगो दें और इसके बाद हम इसे धो लेंगे। तो पंद्रह मिनट यहाँ पे हो चुका है, चावल हमारा अच्छे से फूल गया है। तब हम इसे पानी से दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे ताकि इसके ऊपर की जो गंदगी है वो निकल जाए। और यहाँ पे ना इसके लिए मैंने क्या किया कि पतीले में पानी गर्म होने के लिए रखा है। तो यहाँ पे दो लीटर मैंने पानी गर्म किया है। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा दालचीनी, एक बड़ी इलायची, एक छोटी चम्मच नींबू का रस, एक छोटी चम्मच हम इसमें घी डाल देंगे और इसके साथ आधी छोटी चम्मच नमक डाल दें। अब हम इसमें ये भिगोया हुआ चावल डाल देंगे और हाई फ्लेम पे छः से सात मिनट तक पका लेंगे। चावल को हमने पहले से भिगो के रखा है तो इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और चावल को ना हमें नाइन्टी परसेंट ही पकाना है, मतलब पूरा जैसे राइस खाते उतना नहीं पकाना है, थोड़ा सा कम पकाना है क्योंकि बाकी हम इसे दम में पकाएंगे। तो यहाँ पे चावल हमारा, ये देखिए, सारे दाने जो है वो अच्छे से पक गए हैं। जब आप इसे तोड़ के देखेंगे ना तो ये आराम से ऐसे टूट जाएगा, लेकिन ये खाने वाला नहीं है, जैसा राइस खाते हैं वैसा नहीं, उसे थोड़ा सा कच्चा चाहिए। तो यहाँ पे हम गैस को बंद कर देंगे और इस चावल को हम छान लेंगे। चावल को हम ऐसे स्ट्रेनर में निकाल के और पंखे के नीचे फैला के रख देंगे ताकि चावल जो है वो स्टीम से ओवर कुक नहीं हो। तो यहाँ पे चावल का जो बचा हुआ पानी है ना उसे भी फेंकेंगे नहीं, इसे हम बिरयानी में इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे चावल को मैं रख देती हूँ और अब हम जिस बर्तन में बिरयानी बनाएंगे उसमें गर्म करेंगे तेल। तेल यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा गर्म करें क्योंकि हमें प्याज को फ्राई करके निकालना है। वैसे तो बिरयानी में ये तेल ज़्यादा इस्तेमाल होता है फ्राइड अनियन बनाने के लिए, मैंने यहाँ पे कम तेल में इसे बनाया है। तो यहाँ पे चार चम्मच तेल डाला मैंने और इसमें ऐसे एक कप प्याज काट के लंबाई में और इसे ब्राउन होने तक तल ले। ये देखिए ऐसे कम तेल में भी बिरयानी वाला प्याज बनता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ज़्यादा तेल आपको ऐसे वेस्ट करना है। तो यहाँ पे ये देखिए जैसे ही प्याज का कलर जो है वो ऐसे गोल्डन ब्राउन हो जाएगा हम इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे तेल को ऐसे साइड करके और ये सारे प्याज मैं निकाल लेती हूँ। बिरयानी में ये फ्राइड अनियन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसी से बिरयानी का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे इसे मैंने फ्राई करके निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, बचे हुए तेल में दो चम्मच तेल और डालेंगे और इसके बाद हम इसमें सब्जियों को फ्राई करेंगे। तो सब्जियाँ डालने से पहले इसमें मैं प्याज डाल देती हूँ और प्याज को तीन से चार मिनट तक भून लेंगे जब तक कि वो ब्राउन नहीं हो जाए। तो नॉर्मली क्या होता है ना कि इसमें जीरा या फिर बड़ी इलायची, दालचीनी वगैरह नहीं डालते हैं, बस तेल में ऐसे प्याज को भून लें और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला मैंने, इसे मिला लें और प्याज के साथ भून लेंगे।
जैसे ही प्याज, लहसुन, अदरक पक जाएगा, हम इसमें डाल देंगे सब्जियाँ। तो सब्जियों में मैंने यहाँ पे गोभी, गाजर और बीन्स लिया है। सब्जियों को मैंने स्टीम नहीं किया है, सारी सब्जियाँ जो है वो कच्ची है। तो यहाँ पे ये सब्जियों को अच्छे से धो के काट ले और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे। सब्ज़ी डालने के बाद हम इसे मिक्स करेंगे और उसके बाद तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। ध्यान रहे सब्जियों को हमें इसमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा भून लेना है, क्योंकि सब्जियों को ना हमें बाद में स्टीम में भी पकाना है। तो यहाँ पे हम आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच Garam masala powder और इन सबको मिला देंगे। मसाला डालते वक्त गैस का फ्लेम धीमा रखें, नहीं तो ये पैन में चिपकने लगेंगे। जैसे ही मसाले जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, तब हम इसमें डाल देंगे Biryani masala powder. ये हम लास्ट में डालेंगे क्योंकि इसका जो फ्लेवर है वो अलग से आता है। तो यहाँ पे एक बड़ा चम्मच मैंने रेडीमेड Biryani masala powder डाला है और इसे इन मसालों के साथ मिक्स कर देंगे। आप इसमें टमाटर भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप टमाटर डाल रहे हैं ना तो एक ही टमाटर डालें, दो नहीं, क्योंकि हमें इसमें दही भी डालना है। तो दही डालने के पहले गैस को बंद कर दें और सब्जियों को थोड़ा ठंडा कर लें। इससे क्या होता है ना कि दही जो है वो फटती नहीं है। तो यहाँ पे एक तिहाई कप मैंने दही लिया है, नॉर्मल दही जो आती है ना खट्टी वाली, वही। दही को अच्छे से मिक्स कर दें और उसके बाद जैसे ही सब्जियाँ जो है वो अच्छे से ठंडी हो जाए, हम इसे एक बार हल्के हाथों मिक्स करेंगे और उसके बाद ये दही जो है वो डाल देंगे। दही डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। जैसे ही दही जो है वो सब्जियों के साथ अच्छे से मिल जाएगा, तब हम गैस को ऑन करेंगे। तो यहाँ पे हमने इन सबको अच्छे से मिला लिया है। अब हम गैस को ऑन कर देते हैं। जब भी आप किसी सब्जी में दही ऐड कर रहे हैं तो मसालों को भुनने के बाद गैस को ऑफ कर दें और मसालों को थोड़ा ठंडा कर ले, उसके बाद दही मिलाएं, फिर गैस को ऑन करें। ऐसा करने से दही जो है वो कभी नहीं फटेगी। तो यहाँ पे मैंने इन सबको अच्छे से मिला दिया है। आप इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं। पनीर को भुनने की ज़रूरत नहीं है, पनीर को आप बाद में ऐसे ऐड करें मसालों के साथ। पनीर डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला देंगे और इसके बाद हम इसे ढक के पाँच मिनट पकाएंगे। इससे क्या होगा ना, दही जो है वो पक जाएगी और मसालों का जो कलर है वो भी थोड़ा डार्क हो जाएगा। पाँच मिनट बाद पैन का ढक्कन हटाया मैंने, मिला दे इसे। अब हम इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता और हरी मिर्च। उससे इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देती हूँ मैं, साथ में ही फ्रेश पुदीना पत्ता। पुदीना पत्ता नहीं है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। दो से तीन हरी मिर्च ऐसे चीरा लगा के डाल दें और इसको इन मसालों के साथ मिला दें। अब हम इसमें डाल देंगे नमक। तो स्वाद के अनुसार नमक डालना है। ध्यान रहे चावल को उबालने में भी हमने नमक डाला है, तो नमक का इस्तेमाल थोड़ा कम करें यहाँ पे। नमक डालने के बाद इसे वापस एक बार मिक्स करेंगे और अब हम बिरयानी की लेयरिंग करेंगे। तो यहाँ पे सब्जियों को ना अच्छे से स्प्रेड कर दे पैन में। अब हम बिरयानी की लेयरिंग करेंगे। तो आप चाहिए तो यहाँ पे गैस को बंद भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे चावल जो हमने उबाल के रखा था ना, वो इन सब्जियों के ऊपर हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। और यहाँ पे ये जो दालचीनी या बड़ी इलायची है ना, वो आप चाहिए तो निकाल सकते हैं अगर आपको नहीं रखना है तो इसमें, क्योंकि इनका फ्लेवर जो है वो Rice में ऑलरेडी आ गया है। चावल को हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच घी। घी से बिरयानी में मॉइस्चर आता है, साथ ही साथ टेस्ट और जो खुशबू है ना वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
घी डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे ये बचा हुआ पानी जो हमने चावल को उबालने में इस्तेमाल किया था। इससे बिरयानी जो है वो ड्राई नहीं होती है। तो चार से पाँच चम्मच आप इसमें ये पानी डाल दें। उसके ऊपर हम ये फ्राई किया हुआ अनियन डाल देंगे। फ्राई किया हुआ प्याज जो होता है ना वो बिरयानी की जान होती है, तो आप इसे ज़रूर डालें। इसके ऊपर हम ये केसर वाला दूध डाल देंगे। तो यहाँ पे थोड़े से केसर को मैंने दूध में भिगो के रखा था, ये इसमें डाल दें तीन से चार चम्मच। इसके ऊपर हम थोड़ा सा Biryani masala powder ऐसे स्प्रिंकल कर देंगे। Biryani masala डालने के बाद थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल कर दें इसके ऊपर। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर वापस धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता डाल देंगे। तो यहाँ पे ये धनिया पत्ता डाला मैंने, इसके साथ ही ये पुदीना पत्ता डाल देंगे। पुदीना का पत्ता बिरयानी में एक फ्रेश और बहुत ही अमेजिंग फ्लेवर लेके आता है। तो पुदीना का पत्ता अगर आपके पास है तो ज़रूर ऐड करें। मैं यहाँ पे थोड़ा सा ये शाही बिरयानी एसेंस डाल दे रही हूँ, ये रेडीमेड मिलता है मार्केट में, आप इसकी जगह केवड़ा जल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा रेड या ऑरेंज Food colour आपके पास है तो वो डाल दे, इससे बिरयानी एकदम होटल जैसी दिखेगी। अब हम इसमें लगाएंगे दम। तो उसके लिए हम एक फॉइल पेपर ले लेंगे और इसे पैन को चारों तरफ से अच्छे से सील कर देंगे। इससे स्टीम बाहर नहीं जाएगा और आटा गूंदने का मेहनत नहीं होगा और आटा वेस्ट भी नहीं होगा। अब हम इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे और धीमी आंच पे पाँच मिनट पकने देंगे। पाँच मिनट जैसे ही हो जाएगा हम इसे हटा के और गैस पे एक तवा रखेंगे और तवे के ऊपर इसे इनडायरेक्ट हीट पे पकाएंगे, मतलब डायरेक्ट फ्लेम नहीं लगना चाहिए। तो तवे के ऊपर हम ये पैन रख देंगे और लो फ्लेम पे 10 मिनट घड़ी दे के पकाएंगे। तो पहले डायरेक्ट फ्लेम पे 5 मिनट और तवे पे 10 मिनट। यहाँ पे टोटल 15 मिनट हो चुके हैं, बिरयानी हमारी रेडी है। गैस को बंद किया मैंने और अब हम बिरयानी को खोल के चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे चावल हमने पहले से पका के रखा था, मसालों में सब्जियों को अच्छे से भून के रखा था, तो बिरयानी फेल होने का कोई चांस ही नहीं है। एकदम होटल से भी अच्छी बिरयानी आप घर पे बनाएंगे, यकीन मानिए। तो जब आप ये फॉइल पेपर हटाएंगे ना तो इसकी खुशबू जो है वो पूरे घर में फैल जाएगी और लोग आपसे पूछने आएंगे कि आपने क्या बनाया। तो यहाँ पे ये देखिए चावल जो है वो एकदम सही से कलरफुल दिख रहे हैं और भुना हुआ जो प्याज है ना वो इसमें एकदम रेस्टोरेंट वाली फील लेके आ रहा है और नीचे ये मसालों वाली सब्जियाँ है ना। तो अगर आपने रेस्टोरेंट में बिरयानी खाई होगी तो आप देखेंगे कि बिरयानी जो है वो सर्व करते वक्त ऐसा ही दिखता है, लेकिन यकीन मानिए ये वाली बिरयानी रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा अच्छी बनती है। तो आप एक बार इस बिरयानी को ज़रूर ट्राई करें। तो ये हमारा सुपर टेस्टी वेज बिरयानी बन के तैयार है, इसे मैं सर्व कर लेती हूँ। तो बिरयानी बनाते वक्त आपको तीन चार बातों का ध्यान रखना है कि चावल को पंद्रह मिनट भिगोना है ताकि चावल ऐसे लंबे लंबे दिखे बिरयानी में, मतलब चावल जो है वो पूरा खुलता है अगर आप उसे सोक करके बिरयानी बनाएंगे तो। दूसरी बात ध्यान देने लायक ये है कि जब भी आप दही ऐड करें तो मसालों को भुनने के बाद गैस को बंद कर दें और थोड़ा सा मसाला को ठंडा कर ले, उसके बाद दही डालें। उससे दही फटती नहीं है और बिरयानी टेस्टी भी बनता है। Rice को कलर करने के लिए आप Food colour की जगह हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये जो फ्राइड अनियन है ना वो बिरयानी में ज़रूर डालें, उसी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सर्व करते वक्त आप इसे अनियन स्लाइस और रायते के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। तो ये हमारी सुपर टेस्टी, आसान और बहुत ही मज़ेदार वेज बिरयानी जो है वो बन के तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये बिरयानी आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। और मेरी तो ये इतनी फेवरेट है ना कि मुझसे इंतज़ार ही नहीं होता जब मैं ये बनाती हूँ तो।